हम करेंगे भारत में Elephant Reserves, यानी कि हाथियों के लिए जो स्पेशल रिजर्व बनाए हुए हैं उनकी हम बात करेंगे। तो काफी हम एक, अ, होलिस्टिकली इसको टॉपिक को कवर करेंगे। ये है static gk. चलिए शुरू करते हैं। दुनिया में, अ, वैसे तो बहुत सारे कंट्री हैं जहाँ पे, अ, हाथी पाए जाते हैं, लेकिन हाथी मेनली या तो अफ्रीका में पाए जाते हैं और या एशिया में पाए जाते हैं। दो महाद्वीप हैं जहाँ पे अफ्रीका और एशिया, जहाँ पे हाथी पाए जाते हैं। अफ्रीका का हाथी जो होता है वो अफ्रीकी, अफ्रीकन elephant बोलते हैं। एशिया में जो पाया जाता है उसे एशियन elephant बोलते हैं। अब क्योंकि हमें अफ्रीका से कोई लेना देना नहीं है यहाँ पे, तो हम एशिया की बात करते हैं। तो एशिया में तेरह कंट्री हैं जिनमें elephant पाए जाते हैं। ये हैं elephant रेंज कंट्रीज, इन्हें elephant रेंज कंट्रीज कहा जाता है जहां पे elephant पाए जाते हैं। तो ये कंट्री कौन-कौन से हैं? साउथ एशिया यानी कि जो सार्क कंट्रीज हैं उनमें है बांग्लादेश, भूटान, इंडिया, नेपाल और श्रीलंका। और साउथ ईस्ट एशिया यानी कि जो आसियान कंट्रीज हैं उनमें है कंबोडिया, इंडोनेशिया, चाइना इसमें अलग है, चाइना वैसे आसियान कंट्री नहीं है लेकिन हमने यहाँ लिखा है क्योंकि वो, अ, ईस्ट एशिया में आता है, साउथ ईस्ट में तो नहीं। लाओस, मलेशिया, म्यांमार, थाईलैंड और वियतनाम। तो टोटल मिला के ये तेरह कंट्रीज हैं जिनमें elephant पाए जाते हैं। अ, मैं बात कर रहा हूं एशियन elephant की। अब जो एशियन elephant होता है उसका साइंटिफिक नेम होता है एलिफस मैक्सिमस। एलिफस मैक्सिमस, जब भी हम किसी एनिमल को लिखते हैं, अ, जैसे हमने टाइगर में कहा था कि पैंथेरा टिग्रिस, तो पहला वाला जो नाम होता है वो उसका जीनस बताता है और दूसरे वाला नाम बताता है स्पीशीज। और अगर मान लो वो भी आपको वैरायटी बतानी हो तो सब स्पीशी, तो वो तीसरा नाम हो जाता है। और जो एशियन elephant होता है, एशिया में जो पाया जाता है, ये भी तीन तरह का होता है। तो तीन तरह के सब स्पीशी मिलते हैं, यानी उप प्रजातियां मिलती हैं। पहला है एलिफस मैक्सिमस मैक्सिमस, जो श्रीलंका वैरायटी बोलते हैं जिसे। दूसरा है एलिफस मैक्सिमस इंडिकस, जो मेनली इंडिया में होता है, मेनलैंड एशिया में। और तीसरा है एलिफस मैक्सिमस सुमत्रानुस। सुमत्रानुस वैरायटी जो होती है वो सुमत्रा पे मिलता है। सुमत्रा आइलैंड आप जानते हैं, इंडोनेशिया का आइलैंड है सुमत्रा द्वीप। तो तीन तरह का एशियाई elephant होता है। हम उतना डिटेल में नहीं जाएंगे, बस अब ये याद रखना है आपको, अगर मैं बोलूं आपको एशियन elephant तो मतलब मैं एलिफस मैक्सिमस इंडिकस की बात कर रहा हूं, यानी कि जो इंडियन वाली वैरायटी है। तीन तरह का एशियाई हाथी मिलता है। अब भारत की सरकार ने, अ, elephant को बचाने के लिए कुछ कदम उठाए हैं। जैसे फॉर एग्जांपल 2010 में, अ, जो हाथी है, भारत की सरकार ने हाथी को नेशनल हेरिटेज एनिमल डिक्लेयर किया था, यानी कि राष्ट्रीय धरोहर पशु घोषित किया गया था भारत की सरकार के द्वारा। और वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट, यानी कि जो हमारा वन्यजीव संरक्षण अधिनियम है 1972 में वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट, उसमें मैंने आपको 5 स्केड्यूल बताए थे एनिमल्स के लिए। स्केड्यूल 1 में वो एनिमल होते हैं जो जिनको सबसे ज्यादा प्रोटेक्शन दी होती है, तो वो स्केड्यूल 1 में होते हैं। फिर स्केड्यूल 2 में और कम प्रोटेक्शन होती है, 3 में और कम, 4 में और कम, और जो 5 में होते हैं उन्हें वर्मिन कहा जाता है, जिन्हें आप मार सकते हैं।
तो उन्हें वर्मिन कहा जाता है। वर्मिन को मारने पर कोई आपको सजा नहीं होती। तो मैक्सिमम प्रोटेक्शन दी हुई है का मतलब यह है कि वन्यजीव संरक्षण अधिनियम के जो जो शेड्यूल वन है, उसमें इसे रखा हुआ है इंडियन elephant को भारत की सरकार ने। इसके अलावा एक अंतर्राष्ट्रीय ऑर्गेनाइजेशन है, कन्वेंशन है, जिसको बोलते हैं साइट्स। साइट्स क्या करता है? इसकी फुल फॉर्म है convention on international trade in endangered species of wild fauna and flora. यानी जंगली पौधे और जंगली जंतु, जंगली जानवर, उनको बचाने के लिए उनके अंतर्राष्ट्रीय व्यापार का जो नियामक है वो है साइट्स। तो साइट्स की अपेंडिक्स वन में भी इंडियन elephant को रखा हुआ है। अपेंडिक्स वन का मतलब यहाँ पे भी ये है कि जिस एनिमल को मैक्सिमम प्रोटेक्शन मिली हुई है, यानी सबसे कठोर कानून जो साइट्स के हैं वो इस पे लागू होते हैं, तो साइट्स को हम वॉशिंगटन कन्वेंशन भी बोलते हैं। तो elephant को हमने साइट्स के भी अपेंडिक्स वन में रखा हुआ है, यानी परिशिष्ट एक में रखा हुआ है। भारत में 28 राज्य हैं और 28 राज्यों में से 16 राज्यों में elephant पाए जाते हैं। लेकिन एक बात याद रखिए, अब जो elephant हैं उनका विस्तार हो रहा है, तो वो ऐसे ऐसे राज्यों में पाए जा रहे हैं जहाँ पहले elephant कभी नहीं पाए जाते थे, जैसे हरियाणा। ठीक है, हरियाणा में कभी भी elephant नहीं पाया जाता था, लेकिन अब हरियाणा में भी elephant देखने को मिल जाता है। मैं यहाँ पे बात कर रहा हूँ जंगली एलिफेंट्स की बात कर रहा हूँ। मैं यहाँ पे जो मंदिर वगैरह में elephant होते हैं उनकी बात नहीं कर रहा, जो बंदी होते हैं जिन्हें elephant इन कैप्टिविटी बोलते हैं, मैं उनकी बात नहीं कर रहा, वो तो कोई कहीं भी ला सकता है। लेकिन मैं बात कर रहा हूँ प्राकृतिक रूप से जो पाए जाते हैं भारत में 28 राज्यों में से 16 में पाए जाते हैं। एक चीज अभी अभी बिल्कुल लेटेस्ट हुई है और वो ये, आप जानते हैं कि सीएमएस, सीएमएस किसको बोलते हैं? जो विचरण करने वाले जीव हैं, माइग्रेटरी स्पीशीज जिन्हें कहा जाता है, उनके संरक्षण के लिए जो कन्वेंशन है, सम्मेलन है, उसे सीएमएस कहा जाता है। और इसका तेरहवां सम्मेलन यानी कि conference of parties 13, COP 13 Gandhinagar Gujarat में आयोजित हुआ था, भारत में आयोजित हुआ था। तो भारत की रिक्वेस्ट पर, भारत की रिक्वेस्ट पर सीएमएस ने अपने अपेंडिक्स वन में भी इसे डाल दिया है। और सीएमएस के अपेंडिक्स वन में होने का मतलब है कि ये जानवर जो है वो खतरे में है, यानी ये ऐसा प्रवासी जानवर है जो खतरे में है, यानी इसे मैक्सिमम प्रोटेक्शन दी जाएगी। तो सीएमएस ने भी इंडियन elephant को जो है मैक्सिमम प्रोटेक्शन दी हुई है। यहाँ पे एक बात याद रखिए, इस कन्वेंशन में यानी कॉप थर्टीन जो गांधीनगर में हुआ था, इसमें तीन एनिमल हैं जिन्हें मैक्सिमम प्रोटेक्शन दी गई थी, great Indian bustard, Asian elephant और बंगाल फ्लोरिकन। इन्हें अपेंडिक्स वन में डाला गया था इंडिया की रिक्वेस्ट पर सीएमएस के द्वारा, और ये गांधीनगर गुजरात में हुआ था कॉप थर्टीन। यानी कि हमने देखा साइट्स में भी ये उसमें है, शेड्यूल वन में है, इसके अलावा सीएमएस में भी ये वन उसमें है, शेड्यूल में है या अपेंडिक्स वन में है, और वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट में भी ये शेड्यूल वन में है। इसके अलावा नेशनल हेरिटेज एनिमल तो है ही। तो ये चार कदम विशेष भारत की सरकार और अंतर्राष्ट्रीय जो कंट्रीज हैं उन्होंने मिलकर उठाए हैं elephant को बचाने के लिए। इसके अलावा कुछ और इंपॉर्टेंट वो भी चल रही हैं, जैसे हाथियों के लिए भारत में अस्पताल भी बना है पहला, जो मथुरा में बना है।
तो और हाथियों का जो पहला पुनर्वास केंद्र है यानी कि रिहेबिलिटेशन सेंटर, वो कोट्टूर केरल में बना है। और जो ये हॉस्पिटल बनाया है पहला हाथियों के लिए, ये एक गैर सरकारी संगठन है, एनजीओ है, उसने बनाया है, और इस एनजीओ का नाम है wild life SOS. Wild life SOS करके एक एनजीओ है, गैर सरकारी संगठन, उसने भारत में मथुरा जो है, यूपी में मथुरा, उत्तर प्रदेश में, वहां पे हाथियों का पहला अस्पताल बनाया है। भारत की सरकार ने हाथियों को बचाने के लिए प्रोजेक्ट elephant स्टार्ट किया था। कब किया था? उन्नीस सौ बानवे में। तो भारत की सरकार ने 1992 में प्रोजेक्ट elephant को स्टार्ट किया as a centrally sponsored scheme. Centrally sponsored scheme का क्या मतलब होता है? देखो, सरकारी योजनाएं जो होती हैं वो दो तरह की होती हैं। एक जिन्हें हम बोलते हैं central sector scheme, central sector, और एक होता है सेंट्रली स्पॉन्सर्ड। तो क्या फर्क है दोनों में? सेंट्रल सेक्टर स्कीम में पूरा 100% पैसा केंद्र सरकार लगाती है, उसको बोलते हैं central sector scheme. Centrally sponsored मतलब यह है कि इसमें केंद्र और राज्य मिलकर पैसा लगाएंगे, वो कुछ भी अनुपात हो सकता है, 50-50, 60-40, 90-10, 70-30, वो पहले से डिसाइड होता है कि मान लो 70% पैसा केंद्र सरकार लगाएगा और 30% पैसा राज्य की सरकार लगाएगी, तो उन्हें बोलते हैं सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम। तो प्रोजेक्ट elephant जो है ये एक सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम है, यानी इसमें राज्य और केंद्र मिलकर पैसा लगाते हैं। तो इनके तीन उद्देश्य हैं, यानी कि क्या है वो तीन उद्देश्य? वो तीन उद्देश्य हैं हाथियों के आवास और गलियारे की सुरक्षा, मानव पशु संघर्ष यानी मैन एनिमल कंफ्लिक्ट के मुद्दों को संबोधित करना, और बंदी हाथियों का कल्याण करना, यानी कि elephant इन कैप्टिविटी। जो कैप्टिव elephant होते हैं, जो मंदिरों में, सर्कस में और कई अपने लोग प्राइवेट रखते हैं हाथी वगैरह, तो उनका कल्याण करना, मैन एनिमल कंफ्लिक्ट को सॉल्व करना और, अ, एलिफेंट्स, अ, उनके हैबिटेट को और कॉरिडोर को प्रोटेक्ट करना। अब मैंने आपको दो तरह का हाथी बताया था, एक तो एशियाई हाथी और एक अफ्रीकी हाथी। तो इन दोनों में क्या फर्क होता है? देखो, दो तरह का elephant होता है, जो एशिया में पाया जाता है वो हमने देख लिया था। एशिया में भी तीन तरह का मिलता है, तो हम बात करेंगे यहाँ पे एशियन elephant इन जनरल। तो ये है एशियन elephant और ये है अफ्रीका का elephant. एक सबसे पहला फर्क आप जो देखोगे वो ये कि जो एशिया का elephant होता है वो छोटा होता है साइज में, यानी कि भारत का जो हाथी है वो छोटा होता है, और जो अफ्रीका वाला हाथी होता है वो साइज में काफी बड़ा होता है, इट इज वेरी लार्ज, ठीक है, कंपेयर टू इंडियन elephant. तो ये जो लेफ्ट में आप देख रहे हो ये, ये जो है ये भारत का हाथी है, एशियन elephant है, एशियन elephant वेराइटी इंडिकस। दूसरी बात आप देखो इसमें दांत नहीं है, दांत नहीं है। तो दांत एक इंपॉर्टेंट चीज है, जो भारत में जो हाथी मिलते हैं उनमें सिर्फ नरों में दांत होते हैं, मादा में दांत नहीं होते हैं। मैं रिपीट करता हूं, भारत में सिर्फ नर यानी कि जो मेल हाथी होता है उसमें टीथ होते हैं, जिन्हें एक्चुअली टीथ तो अंदर होते हैं, ये कहते हैं ना हाथी के दांत खाने के और दिखाने के और, तो ये वाले जो दांत होते हैं इनको टस्क कहा जाता है, टस्क ऑफ elephant. तो टी यू एस के टस्क, टस्क मतलब क्या होता है? हाथी के जो बाहर वाले दांत हैं, हम उन्हीं की बात करेंगे, ठीक है। तो मेल टस्क जो हैं वो होते हैं सिर्फ फीमेल में नहीं होते हैं, लेकिन अफ्रीका में अगर आप देखें तो जो मेल है और फीमेल दोनों में टस्क होते हैं, दोनों में ये बाहर वाले दांत होते हैं।
इन्हें वैसे आइवरी भी कहा जाता है कई बार, आइवरी कि ये आइवरी है। और हाथियों का जो वध किया जाता है, हाथियों का जो शिकार किया जाता है, वो क्यों किया जाता है? हाथियों का शिकार इन्हीं दांत के लिए किया जाता है। इनकी अंतर्राष्ट्रीय बाजार में इनके दाम बहुत ज़्यादा मिलते हैं। तो और कई बार कुछ वो भी हैं अंधविश्वास, जैसे कि अगर आप इसका पाउडर बना के खा जाओ दांत का तो उससे आपके रोग ठीक हो जाएंगे, कैंसर ठीक हो जाएंगे, इस तरह की धारणा भी है। एक और फर्क देखेंगे आप भारत के हाथी में और अफ्रीका के हाथी में, वो ये कि जो दांत हैं, दांत इनके ऊपर की तरफ तरफ उगते हैं। जैसे आप देख रहे हैं यहाँ पे ये दांत निकले, अफ्रीका का हाथी है ये, इसके दांत निकल रहे हैं तो एक लेवल के बाद निकलेंगे सीधे, फिर ये ऊपर की तरफ जाएंगे। लेकिन जो भारत का हाथी है उसके दांत नीचे की तरफ जाते हैं। ये भी एक फर्क है। मैं आपको एक भारत के हाथी की एक फोटो और दिखाता हूँ। और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो भारत का हाथी है इसके जो दांत है ये नीचे की तरफ ग्रो कर रहे हैं, लेकिन जो अफ्रीका का हाथी है इसके जो दांत हैं ये ऊपर की तरफ ग्रो कर रहे हैं। और एक और बड़ा फर्क होता है वो है त्वचा। भारत का जो हाथी है इसकी त्वचा में उतने, उतनी झर्रियां नहीं होती, वो नहीं होती, उतने रिंकल नहीं होते, ठीक है ना। लेकिन आप अफ्रीका के हाथी में देख सकते हैं कि इसमें काफी स्किन पे धारियां हैं, वो हैं, रिंकल्स हैं, काफी वैसी रगड़ स्किन होती है। और एक और बहुत इंपॉर्टेंट फर्क कान का होता है। कान, भारत के जो हाथी है इसके कान छोटे होते हैं, काफी छोटे होते हैं इसके, लेकिन अफ्रीका के हाथी के जो कान हैं इन्हें बोलते हैं कि फैन शेप। इनफैक्ट अफ्रीका के हाथी के बारे में कहा जाता है कि इनके जो कान है वो अफ्रीका का जो मैप है उससे मिलते हैं। और ये बात कुछ हद तक ठीक भी है। आप देखिए यहाँ पे अफ्रीका का मैप आप दिमाग में लेके आइए और ये जो कानों की शेप है ये एकदम अफ्रीका की थोड़ी थोड़ी मिलती है। तो अफ्रीका के हाथी के जो कान है वो काफी बड़े होते हैं। और एक आईयूसीएन में फर्क है, यानी International Union for Conservation of Nature, वो जानवर कोई कितना खतरे में है उस हिसाब से उसे वो एक कैटेगरी देता है कि मान लो वो सिर्फ अभी, अ, अभी संवेदनशील है, वल्नरेबल है, या, या वो घोर रूप से विलुप्त प्राय है, क्रिटिकली एंडेंजर्ड है या विलुप्त हो चुका है। तो, तो अफ्रीका का जो हाथी है वो कम खतरे में है, भारत का जो हाथी है एशियन elephant जो है वो ज्यादा खतरे में है। ये मैं कैसे कह सकता हूं? क्योंकि अफ्रीका का जो हाथी है उसकी रेटिंग है वल्नरेबल। आईयूसीएन ने अपनी रेड डेटा बुक जिसे बोलते हैं, रेड डेटा बुक मतलब वो जानवर जो खतरे में हैं, जो थ्रेटेंड हैं, उन्हें इस किताब में जगह मिलती है और इस बुक में बताया जाता है कि इनका संरक्षण करना चाहिए। तो अफ्रीका के हाथियों को वल्नरेबल कहा गया है और आप जानते हैं कि वल्नरेबल से ज्यादा खतरे में होते हैं एंडेंजर्ड। तो जो एशियाई हाथी है वो एंडेंजर्ड है और एंडेंजर्ड के बाद आता है क्रिटिकली एंडेंजर्ड यानी घोर रूप से विलुप्त प्राय, और फिर होता है एक्सटिंक्ट इन द वाइल्ड और फिर होता है एक्सटिंक्ट, यानी कि एशिया का जो हाथी है वो ज्यादा खतरे में है। अब वर्ल्ड elephant डे भी मनाया जाता है हर साल। याद रखिए वर्ल्ड elephant डे पहली बार 2012 में मनाया गया था। ये हर साल 2012 के बाद हर साल मनाया जाता है 12 अगस्त को। किस बारे में जागरूकता फैलाने के लिए कि हम हाथियों का संरक्षण कैसे करें, हाथी क्या-क्या खतरा है जो वो फेस कर रहे हैं, जिससे हम जागरूकता फैला सकें। और भारत में जो हाथी है वो भारत के तीन तीन राज्यों का स्टेट एनिमल है, झारखंड, केरल और कर्नाटक।
इनका स्टेट एनिमल है, यानी राज्य, राजकीय पशु है हाथी, झारखंड का, केरल का और कर्नाटक का। इसके अलावा भारत की सरकार गज यात्रा भी निकालती है हर साल। गज यात्रा क्या होती है? गज यात्रा मतलब इसमें जो हाथी हैं, नकली हाथी बनाए जाते हैं, कई बार थर्माकोल के बनाए जाते हैं, रबड़ के बनाए जाते हैं या प्लास्टिक वगैरह के बनाए जाते हैं और उनकी यात्रा निकाली जाती है। बेसिकली लोग उसमें भाग लेते हैं और इस बारे में जागरूकता फैलाने के लिए कि जो हाथियों के गलियारे हैं, यानी elephant कॉरिडोर, उनको भी हमें प्रोटेक्ट करना है। तो ये एक और बहुत बड़ा मुद्दा है elephant कॉरिडोर की प्रोटेक्शन। अब भारत में हाथी कहाँ कहाँ हैं, ठीक है, ये आपको याद रखना है। देखिए, भारत में elephant एस्टिमेशन करवाती है हमारी सरकार। हमारा जो environment forest and climate change, यानी भारत का जो पर्यावरण, वन और जलवायु परिवर्तन मंत्रालय है, वो हाथियों का सेंसस कराता है एक तरह से, इसको elephant सेंसस बोलते हैं। ये हर पांच साल में होता है। तो पिछला वाला जो हुआ था 2017 में हुआ था और अगला होगा 2022 में। और नतीजे आते आते थोड़ा सा समय लग जाता है, यानी 2017 में जो हुआ तब इसकी एक बार प्रीलिमिनरी रिपोर्ट आ गई थी, यानी कि जो इनिशियल रिपोर्ट आ गई थी, लेकिन फाइनल रिपोर्ट अब 2019 में आई थी। तो आपको मैं बता देता हूं कि भारत में किस राज्य में कितने जो हाथी हैं वो हैं। यहाँ पे ये टेबल देखिए, इस टेबल में आपको क्लियर हो जाएगा। ये मैं रिपोर्ट आपको बता रहा हूं 2017-18 के हिसाब से, जो पिछला elephant सर्वे हुआ था। अगला तो खैर बहुत बाद में होगा, 2022 में होगा, तो इसकी बात नहीं करते, पिछले वाले पे ही हम रहते हैं। भारत में सबसे ज्यादा हाथी हैं कर्नाटक में। याद रखिए फिर से, मैं ये जंगली हाथियों की बात कर रहा हूं, मैं ये उन हाथियों की बात कर रहा हूं जो स्वतंत्र हैं, जो बंदी नहीं है। फिर असम, दूसरे नंबर पे असम है और तीसरे नंबर पे केरल है, चौथे नंबर पे तमिलनाडु है। और यहाँ पे आप देखें, शुरू में मैंने आपको एक बात कही थी कि भारत में 28 राज्य हैं। 28 इसलिए बोल रहा हूं क्योंकि जम्मू कश्मीर अब यूनियन टेरिटरी है, पहले 29 थे। तो 28 राज्यों में से 16 में हाथी मिलते हैं, ये क्लियर है आपको। लेकिन अगर आप इसमें ये काउंट करेंगे यहाँ पे, तो आप देखेंगे कि यहाँ पे मैंने 23 राज्य लिखे हैं और उसका कारण क्यों है। तो देखिए, एक बहुत बड़ी समस्या ये हो रही है अब कि पहले हाथी 16 राज्यों में रहते थे भारत के, अब 23 में हैं। तो हाथी जो है अपना अपना मूल आवास छोड़कर दूसरे राज्यों में जा रहे हैं और इसके कई कारण हैं। इसका कारण है कि उनका जो हैबिटेट है वो डिस्ट्रॉय हो रहा है, धीरे धीरे जंगल काटे जा रहे हैं, तो उन्हें मजबूर होकर दूसरे राज्यों में जाना पड़ रहा है और जब दूसरे राज्यों में जाते हैं तो वो और ज्यादा खतरे में हो जाते हैं। दूसरा खतरा ये है कि वो इन राज्यों में जा रहे हैं जहां पहले नहीं होते थे, तो लोग जो हैं उनसे फिर संघर्ष करते हैं, जिसे हम मैन एनिमल कंफ्लिक्ट बोलते हैं। हाथी कई बार ऐसी जगह पे चले जाते हैं जहां पे तोड़फोड़ करते हैं, या उल्टा भी सत्य है, लोग उनके ऊपर बम फेंकते हैं या रॉकेट वगैरह चलाते हैं, उस वजह से हाथी और बिरज जाते हैं और उसके बाद फिर वो मैन एनिमल कंफ्लिक्ट देखने को मिलता है। हाथी कई बार ऐसी जगह पे जाते हैं जहां वो यूज टू नहीं है, तो बिजली की तारों वगैरह में फंस जाते हैं, उसमें इलेक्ट्रोक्यूशन हो जाता है। इलेक्ट्रोक्यूशन मतलब क्या होता है, मैं आपको अगर आंकड़े बताऊं, 2009 से लेकर 2017 यानी लगभग 9 साल का अंतराल जो है, उसमें भारत में लगभग 461 हाथी मारे गए बिजली की तारों में फंस के। ये ऑफिशियल भारत सरकार का फिगर है, यानी एक बहुत बड़ा कारण हाथियों के मरने का बिजली की तारों में उनका उलझ जाना भी है। एक बहुत बड़ा कारण यह भी है कि जो रेल की पटरियां हैं उनके ऊपर हाथी चढ़ जाते हैं और वहां से फिर वो रेल उनको कुचल देती है और इसमें भी मारे जाते हैं। यहाँ पे आपको ये भी याद रखनी है, हाथी हमेशा झुंड में चलते हैं। हाथी जब चलते हैं तो जंग, जंगली हाथी हमेशा झुंड में चलता है, तो उसमें जैसे वो आगे जो है वो एल्डर रहते हैं, बीच में बच्चे रहते हैं, तो अगर रेल वेल टकराती है तो फिर बहुत सारे हाथी एकदम से मारे जाते हैं। पाँच छह हाथी, सात, कई बार तो ग्यारह ग्यारह हाथी भी देखे गए हैं रेल से टकराकर मरते हुए। तो यहाँ पे जो ये सोलह राज्य हैं, हाँ ये ठीक है कि चलो ये जो सोलह राज्य हैं इनकी बात ठीक है, यहाँ पे हाथी हमेशा से पाए जाते थे और पाए जाते हैं। लेकिन कुछ राज्य ऐसे हैं जहाँ पे हाथी कभी नहीं देखे जाते थे, जैसे आंध्र प्रदेश। अब आंध्र प्रदेश में हाथी कहाँ से आए? तो एक बार तमिलनाडु में वो पड़ा जिसे बोलते हैं अकाल, इसे अकाल बोलते हैं। ये एक तरह की आपदा होती है, इसमें खाने की पानी की बहुत कमी हो जाती है, इसे हम अंग्रेजी में ड्रॉट कहते हैं। तो ड्रॉट पड़ गया था तमिलनाडु में, तो फिर ये हाथी तमिलनाडु के, तमिलनाडु से छोड़कर वहां से पलायन करके, यानी कि वहां से भागकर ये आंध्र प्रदेश चले गए थे। तो अब आंध्र प्रदेश में भी थोड़े थोड़े मिल रहे हैं। बिहार में कभी भी हाथी नहीं देखे जाते, लेकिन बिहार में भी अब मिल रहे हैं, गुजरात में भी देखे जा रहे हैं, मध्य प्रदेश, मिजोरम, महाराष्ट्र, यहाँ तक कि हरियाणा में भी देखे जा रहे हैं। तो इसका रीजन ये है कि हाथी अपना मूल आवास छोड़कर दूसरी जगह जा रहे हैं और ये काफी बड़ी समस्या है। तो यहाँ पे आपको ये क्लियर हो गया, भारत के तीन राज्यों में हाथी किसमें ज्यादा है? सबसे ज्यादा है कर्नाटक में, फिर है असम में और फिर है केरल में। तो भारत में टोटल हाथी जो बताए गए इस रिपोर्ट के मुताबिक उनकी संख्या शुरू में बताई गई थी कि लगभग भारत में सत्ताईस हजार हाथी हैं, लगभग सत्ताईस हजार और सत्ताईस हजार तीन सौ बारह। लेकिन जब फाइनल रिपोर्ट आई, जो फाइनल रिपोर्ट आई मतलब इसी सर्वेक्षण की रिपोर्ट आते आते दो साल लग गए। इनिशियली तो इन्होंने कहा सत्ताईस हजार हैं, लेकिन फिर इन्होंने दोबारा उस रिपोर्ट को रिविजिट किया तो फाइनल रिपोर्ट जो 2019 में आई, 2017 सेंसस की, उसमें यह बताया गया कि उनतीस हजार नौ सौ चौसठ हाथी हैं। 2017 सेंसस के हिसाब से ही फाइनल रिपोर्ट में कहा गया लगभग आप कह सकते हैं तीस हजार। ठीक है, आपसे कोई नहीं पूछेगा कि कितने हाथी हैं भारत में, तो वो संख्या बेकार है, लेकिन आपकी अंडरस्टैंडिंग के लिए जरूरी है कि ये पता हो, एक अंदाजा पता हो आपको। तो आप कह सकते हो भारत में लगभग तीस हजार हाथी हैं। अच्छा, भारत के किस इलाके में सबसे ज्यादा हाथी हैं? तो दक्षिण भारत में। तो दक्षिण भारत में चौदह हजार छह सौ बारह और जो नॉर्थ ईस्ट है यानी उत्तर पूर्व है वहां पे दस हजार हाथी हैं। यानी कि आप देख सकते हैं कि उत्तर भारत में हाथी नहीं पाए जाते। हरियाणा, पंजाब, बिहार, ये जो हमारा उत्तर प्रदेश वगैरह, इनमें हाथी नहीं मिलते। और ये इस बात की पुष्टि इस टेबल से भी होती है, ठीक है, इस टेबल से भी होती है। यूपी में देखिए आप सिर्फ दो सौ बत्तीस हाथी हैं, इतना बड़ा उत्तर प्रदेश है, तो उतना व्यापक रूप से उत्तर भारत में हाथी नहीं मिलते। हालांकि उत्तर प्रदेश उन सोलह राज्यों में आता है जिनमें हाथी पाए जाते हैं। अब हम बात करते हैं बंदी हाथियों की। देखिए ये एक और बड़ा मुद्दा है और सुप्रीम कोर्ट ने हमारी सरकार को फटकार लगाई, केंद्र सरकार को, उन्हें कहा कि जो बंदी हाथी हैं उनको बचाने के लिए भी कुछ कीजिए। तो भारत के सरकार ने काफी चुस्ती दिखाई और हमारा जो पर्यावरण मंत्रालय है यानी environment forest and climate change, उन्होंने पहली बार एक सर्वे कराया बंदी हाथियों का, जिसको नाम दिया गया first survey of the elephant in captivity, यानी बंधक हाथियों का सर्वेक्षण।
तो इसमें यह पाया गया कि भारत में जितने भी बंदी हाथी हैं उनकी संख्या है दो हज़ार चार सौ चौवन। दो हज़ार चार सौ चौवन भारत में ऐसे हाथी हैं जो बंदी हैं। बंदी का मतलब ये नहीं है कि उन्हें सताया जा रहा है, इनमें से बहुत सारे हाथी हैं मंदिरों में, क्योंकि दक्षिण भारत में खासकर एक आप किसी भी मंदिर में चले जाइए वहां पे आपको उस मंदिर के हाथी जरूर मिलेंगे। ज्यादातर मंदिरों में हाथी मिलते हैं दक्षिण भारत में। और बहुत सारे लोग हैं जो अपने प्राइवेट फार्म्स में रखते हैं हाथियों को, कई बार चिड़ियाघरों में इस्तेमाल होता है, पर्यटन के लिए इस्तेमाल होता है। तो वो सब होटल वगैरह भी, होटल वगैरह में भी लोग हाथी रखते हैं जिससे टूरिस्ट वगैरह आए तो उन्हें सैर कराई जा सके, तो उन सबको बोलते हैं बंदी हाथी। तो भारत में दो हज़ार चार सौ चौवन बंदी हाथी हैं। और आपको बता दूं भारत में सबसे ज्यादा बंदी हाथी दो राज्यों में है। इनफैक्ट भारत में दो हज़ार चार सौ चौवन में से लगभग अट्ठावन परसेंट हाथी बंदी दो राज्यों में है। नौ सौ पांच हाथी हैं असम में बंदी और पांच सौ अठारह बंदी हाथी हैं केरल में। तो असम और केरल। तो अगर आपसे क्वेश्चन आए भारत में elephant इन कैप्टिविटी सबसे ज्यादा किस राज्य में, तो आंसर हो जाएगा असम, राइट। लेकिन अगर नॉर्मल वाइल्ड elephant पूछ रहे हैं तो फिर ऑब्वियसली आंसर हो जाएगा कर्नाटक। यहाँ पे आप टेबल में भी देख सकते हैं नंबर वन पे कर्नाटक है। अब हम बात करते हैं एक और इंपॉर्टेंट प्रोग्राम जो चलता है जिसको माइक कहा जाता है। माइक क्या होता है? देखो साइट्स की बात हमने कर ली, क्योंकि साइट्स के जो अपेंडिक्स वन है उसमें हाथी आता है अपेंडिक्स वन में, यानी मैक्सिमम प्रोटेक्शन मिली हुई है। तो साइट्स ने ही एक कार्यक्रम चलाया जिसका नाम था monitoring the illegal killing of elephant. हाथी हाथी मर क्यों रहे हैं, हाथी मर क्यों रहे हैं, इसकी स्टडी की जाती है। इसको माइक कहा जाता है। माइक मतलब फुल फॉर्म है monitoring the illegal killing of elephants, इसको माइक कहा जाता है। माइक प्रोग्राम दक्षिण एशिया के जो देश हैं जिनमें भारत भी आता है, दो हज़ार तीन में स्टार्ट हुआ था। इसमें हम क्या करते हैं, बड़ा आसान है। इसमें हम क्या करते हैं, कुछ ऐसी जगह सिलेक्ट करते हैं जहां पे हम ऑब्जर्व करेंगे। क्या देखेंगे हम? इस बात का निरीक्षण करेंगे कि हाथी अगर मर रहे हैं तो क्यों मर रहे हैं, और उन जगह को हम बोलते हैं माइक साइट्स। तो हर देश में कुछ ना कुछ ऐसी साइट्स होती हैं, जैसे भारत में अब आप जानते हैं कि तीस elephant रिजर्व हैं, तो तीस elephant रिजर्व हैं, उनमें से हम देखेंगे कि भाई कि हमें माइक साइट कौन कौन सी देखनी है। तो माइक साइट में अगर कोई हाथी मरता है तो हाथी का जो शव होता है उसकी जांच की जाती है, हाथी के शव की जांच की जाती है और उससे वो मरा क्यों है उस बात का पता लगाया जाता है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है। और फिर वो इंफॉर्मेशन से हमें पता चलता है हाथियों के मरने का कारण। जैसे पिछले साल हाथियों में एक वायरस फैल गया था जिसको ई ई एच वी कहा जाता है, elephant एंडोथेलियोट्रोपिक हर्पीज वायरस, यानी हाथियों में भी हर्पीज वायरस फैल गया था और पिछले साल काफी हाथी भारत में मरे ई ई एच वी वायरस की वजह से। ये हमें कैसे पता चला? ये हमें पता चला हमने हाथी का जो शव है, हाथी की जो डेड बॉडी है उसको लिया और national institute of virology Pune में भेज दिया। और वहां पे फिर जो वेटरनरी साइंसेज हैं और जो वो हैं उन्होंने उसको अप्लाई किया। ऐसे ही इंस्टीट्यूट फॉर वेटरनरी साइंसेज या जो टॉक्सिकोलॉजी वाले कॉलेजेस हैं भारत में, रिसर्च सेंटर है, वहां भेज दिया, तो उन्होंने पता लगाया कि ई एच वी की वजह से डेथ हुई है। कई बार क्योंकि जो शिकारी होते हैं वो हाथी को साथ नहीं ले जाते, <laughs> वो क्या करते हैं, हाथी को गोली मार देते हैं, उसके बाद उसके वो जो दांत हैं उनको निकाल के और लाश को वहीं छोड़ जाते हैं। तो ये भी पता चल जाता है हमें कि हाँ कितने हाथी मरे इस वजह से, कितने इस वजह से, या करंट के लगने से, या रेल के टकराने से। ये आंकड़ा बहुत ज़रूरी है। ज़रूरी इसलिए है क्योंकि सरकार उसी के आधार पर अपनी आगे के लिए योजनाएं बनाएगी, हाथी को बचाने के लिए नीतियां बनाएगी, ये बहुत ज़रूरी है। तो भारत, भारत में माइक साइट्स कौन-कौन से हैं, ये हैं, ये आपको याद रखने की जरूरत नहीं है, बस एक बेसिक आइडिया ले लो। असम में चिरंग रिपू, धांग पटकी, बंगाल में ईस्टर्न द्वार, पूर्वी द्वार, देवमली अरुणाचल में गारो हिल, मयूरभंज, मैसूर, नीलगिरी, शिवालिक और वायानाड। यहाँ पे हम ऑब्जर्व करते हैं हाथियों की डेथ, उन पे स्पेशल हम, आ, उनकी वो करते हैं, एग्जामिनेशन करते हैं और फिर जो डिटेल रिपोर्ट है माइक को भेज देते हैं, यानी साइट्स को भेज देते हैं। इस प्रोग्राम को माइक कहा जाता है। माइक के बाद हम बात करते हैं हाथियों के गलियारों के बारे में। ये बहुत बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। देखो भारत में हम लगातार नए नए हाथियों के गलियारे बना रहे हैं। गलियारा होता क्या है पहले ये समझो। मान लो ये एक elephant रिजर्व है, हाथियों का रिजर्व है ईआर, ठीक है, और ये दूसरा हाथियों का रिजर्व है। अब एक रिजर्व से दूसरे रिजर्व जब हाथी जाते हैं तो जिस रास्ते से जाते हैं उस रास्ते को बोलते हैं elephant कॉरिडोर। अब elephant कॉरिडोर वो जगह होती है जहां पे हाथी बहुत ज्यादा संवेदनशील होते हैं, यानी कि बहुत ज्यादा खतरे में रहते हैं, क्योंकि elephant रिजर्व में तो वो रहते हैं, रेंजर्स रहते हैं, पुलिस रहती है, उसकी प्रोटेक्शन रहती है, वहां पे फॉरेस्ट गार्ड रहते हैं। लेकिन elephant कॉरिडोर जो हैं उन पे नजर नहीं रखी जा सकती क्योंकि हजारों किलोमीटर में ये फैले हुए हैं रास्ते, तो उसमें हर जगह कोई चप्पे चप्पे पे तो रेंजर नहीं रह सकते। तो यहीं पे इनफैक्ट elephant कॉरिडोर्स में ही हाथी जो है सबसे ज्यादा वल्नरेबल होते हैं, हाईली वल्नरेबल, हाईली संवेदनशील इस एरिया में होते हैं। तो elephant कॉरिडोर को भी तो बचाना है हमें। अगर हम elephant रिजर्व को बचाएंगे, क्योंकि हाथी ऐसा नहीं है कि एक छोटी सी जगह में बस वो वहीं घूमता रहेगा, नहीं, हाथी तो अपनी मर्जी से एक elephant रिजर्व से दूसरे, दूसरे से तीसरे, कई बार वो किसी उसमें घुस जाते हैं वाइल्ड लाइफ सेंचुरी में, कभी वो किसी टाइगर रिजर्व में घुस जाते हैं, तो हाथी विचरण करते रहते हैं। अब एक समस्या बहुत बड़ी ये है कि ये जो elephant रिजर्व है, क्योंकि जनसंख्या का दबाव बढ़ रहा है, तो हम क्या कर रहे हैं, इन elephant reserves में हमने हाईवे बना दिए हैं, कहीं पे ट्रेन जाती है, रेलवे ट्रैक है, कहीं पे हमने बिजली के खंभे लगा दिए हैं, तो हाथी करंट से मर जाते हैं। पोचिंग, हंटिंग वगैरह कॉमन है, शिकार हो जाता है हाथियों का, या एग्रीकल्चर एक्टिविटीज। अब यहाँ पे मान लो ये हाथियों का रास्ता था, अब आपने यहाँ पे खेती शुरू कर दी तो खेत में हाथी आएंगे, फिर यहाँ जो मानव होंगे वो उसको पसंद नहीं करेंगे, मानव उस पर पत्थर मारेंगे या रॉकेट फेंकेंगे, वो सब करेंगे, तो हाथी फिर अटैक करेगा। तो हजारों लोग, मैं कुछ सोने की बात नहीं कर रहा, हजारों लोग भारत में हाथियों के अटैक से मारे जाते हैं। क्यों? क्योंकि इन्हीं सब कारणों की वजह से। या कई बार स्लैश एंड बर्न एग्रीकल्चर होता है। स्लैश एंड बर्न में क्या करते हैं, झूम कल्टीवेशन भी इसे बोलते हैं, झूम कल्टीवेशन बोलते हैं या शिफ्टिंग कल्टीवेशन बोलते हैं। इसमें खेतों को जला दिया जाता है पेड़ वहां पे साफ करने के लिए। अब जलाएंगे तो आग होगी, आग से फिर हाथी घबराते हैं, तो फिर वो अटैक कर देते हैं उन लोगों पे। ये सब चीजें भी होती हैं। तो elephant कॉरिडोर को भी हमें सुरक्षित रखना है। Elephant कॉरिडोर सबसे ज्यादा बंगाल में है और भारत में सौ से ज्यादा elephant कॉरिडोर है।
अब मैं आपको बताता हूं भारत में Elephant Reserves की सारी जानकारी दूंगा, लेकिन यहाँ पे आपको एक चीज याद रखनी है। देखो Elephant रिजर्व क्या है, कुछ नहीं है, जहां पे हाथी हैं उसको Elephant रिजर्व डिक्लेयर कर दिया जाता है। कई बार ऐसा भी होता है कि वो एक वाइल्ड लाइफ सेंचुरी होता है, उसको Elephant रिजर्व बोल देते हैं फिर, क्योंकि वो प्रोजेक्ट Elephant के अंडर आ गया। ठीक उसी तरह जिस तरह कोई वाइल्ड लाइफ सेंचुरी या नेशनल पार्क जब प्रोजेक्ट टाइगर के अंडर आ जाता था तो हम उसे, आ, उसे हम टाइगर रिजर्व बोलते थे। उसी तरह, उसी तरह वाइल्ड लाइफ सेंचुरी या कोई ऐसा एरिया है जहां पे हाथी बहुत ज्यादा हैं तो उसे हम Elephant रिजर्व भी बोल सकते हैं। इनफैक्ट ये नेशनल पार्क भी हो सकता है, नेशनल पार्क को भी Elephant रिजर्व हम बोल सकते हैं अगर वो प्रोजेक्ट Elephant के अंडर आ जाए। तो हम सारे पढ़ेंगे। अब इसमें देखिए इंटरनेट पे गलत डेटा बहुत है, मैं आपको पहले ये सूचित कर दूं कि इंटरनेट पे बहुत गलत डेटा है, लेकिन मेरे वीडियोस में जो डेटा होता है वो एकदम सरकारी जो वेबसाइट्स हैं, और सरकारी भी वेबसाइट कुछ ठीक है और कुछ गलत, और मुझे पता है कि कौन सी ठीक है और कौन सी गलत है। जैसे मैं एक छोटा सा एग्जांपल देता हूँ, कई वेबसाइट्स हैं सरकारी, नाम नहीं लूंगा, लेकिन उन पे लिखा है कि बत्तीस Elephant रिजर्व है। बत्तीस नहीं है भारत में। जब सिंगफन Elephant रिजर्व बना था, नया बना था, ये सबसे लेटेस्ट है सिंगफन Elephant रिजर्व, तो हर भारत की वेबसाइट पे आया था कि ये तीसवां Elephant रिजर्व है, जो कि बिल्कुल ठीक है, और उसके बाद कोई Elephant रिजर्व नहीं बना है, तो बत्तीस कहां से हो गए? उसका कारण यह है कि कई Elephant रिजर्व ऐसे हैं जिनको केंद्र सरकार ने तो डिक्लेयर कर दिया, लेकिन जब तक राज्य की सरकार उन्हें नोटिफाई नहीं करेगी वो Elephant रिजर्व नहीं कहलाया जाएगा। मैं एक एग्जांपल देता हूं, लमरू। अब छत्तीसगढ़ में एक Elephant रिजर्व है लमरू, ठीक है। अब लमरू को केंद्र सरकार ने तो कह दिया भाई बना दो, लेकिन जब तक राज्य की सरकार बनाएगी नहीं तब तक कैसे आप बोल दोगे कि वो Elephant रिजर्व है? तो लमरू Elephant रिजर्व आज की तारीख में नहीं है अभी तक। मैं जब ये वीडियो बना रहा हूं, मई का महीना चल रहा है दो हज़ार बीस, तब तक लमरू Elephant रिजर्व नहीं है। हाँ, केंद्र सरकार ने कह दिया है, लेकिन वहां की जो लोकल सरकार है छत्तीसगढ़ की, उन्होंने अभी नोटिफिकेशन जारी नहीं किया है, ठीक है। तो भारत में कितने Elephant रिजर्व हैं इस वक्त? तीस हैं। तीसवा कौन सा बना? देखो एक बात और बता दूं यहाँ पे आपको, Elephant रिजर्व बनना उतना आसान नहीं होता। हाँ, जब प्रोजेक्ट Elephant हुआ उसके बाद जो समय होता था उसमें बहुत सारे Elephant रिजर्व हमने बना दिए, दो हज़ार एक, दो हज़ार दो, दो हज़ार तीन, वो जो टाइम था बना दिए। लेकिन पिछले दस सालों में सिर्फ तीन Elephant रिजर्व बने, सिर्फ तीन। कौन कौन से बताता हूं, तो आपको बस पिछले तीन लेटेस्ट बता देता हूं, ठीक है। तीसवा बना है आ, सिंगफन, और सिंगफन कहां है? नागालैंड के मोन जिले में। उनतीसवां कौन सा है? उनतीसवां कौन सा है? ये जानकारी कहीं नहीं मिलेगी आपको। उनतीसवां आप पूरे नेट पे ढूंढ सकते हैं, मेरे को पता है कौन सा है, वो है डांडेली। याद आया Dandeli? Dandeli Anshi tiger reserve, Anshi national park Karnataka. तो डांडेली Elephant रिजर्व भारत का उनतीसवां Elephant रिजर्व है और ये दो हज़ार पंद्रह में बना था, और ये इंफॉर्मेशन इंटरनेट पर मौजूद नहीं है। अब मैं आपको बताता हूं अट्ठाईसवां, अट्ठाईसवां बना था छत्तीसगढ़ में, बना था दो हज़ार ग्यारह में। उसका नाम मैं बताऊंगा, थोड़ा डिफिकल्ट है प्रोनाउंस करने में, तो मैं गलती ना करूं इसलिए देख के बताऊंगा। तो दो हज़ार ग्यारह में भारत में बना था अट्ठाईसवां, दो हज़ार पंद्रह में बना उनतीसवां डांडेली कर्नाटक में, और तीसवां बना है अब सिंगफन Elephant रिजर्व। इसके अलावा मैं एक अलग डेटा आपको बताऊंगा, प्रोपोज्ड। भारत में चार Elephant रिजर्व ऐसे हैं जो प्रोपोज्ड हैं। प्रोपोज का मतलब ये है केंद्र सरकार ने तो कह दिया बना दो, लेकिन राज्यों ने नहीं बनाए हैं, ठीक है, राज्यों ने नहीं बनाए हैं। तो सिंगफन elephant रिजर्व लेटेस्ट बना है तीसवां। अब एक एक करके हम सारे elephant रिजर्व को ढंग से स्टडी करते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले बात करते हैं हम अरुणाचल और असम वाला जो एरिया है उसकी बात करते हैं। तो आपको बस नाम याद रखने हैं, ये ऊपर वाला जो है, ये जो पार्ट है, आप ये दोनों राज्य समझ गए होंगे किनकी बात कर रहा हूं मैं, ठीक है। तो ये सोनितपुर है और ये कामेंग है, कामेंग अरुणाचल में है, तो ये अरुणाचल का हिस्सा है, और ये जो पूरा है ये अरुणाचल है ये, और ये असम है। तो असम में है सोनितपुर और अरुणाचल में है कामेंग। कामेंग अरुणाचल में, सोनितपुर असम में। लेकिन यहीं पे कहानी खत्म नहीं होती, क्योंकि असम में ये भी है चिरंग रिपु, चिरंग रिपु। और ईस्टर्न द्वार, द्वार आप समझते हैं, तराई को ही द्वार बोलते हैं। पहाड़ों की जो ढलान वाला इलाका होता है जहां उपजाऊ मिट्टी होती है उसे उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड वगैरह में बोलते हैं तराई, लेकिन उसे पश्चिम बंगाल में द्वार कहा जाता है। उसके अलावा उड़ीसा, उड़ीसा में बहुत सारे हैं, छत्तीसगढ़ उड़ीसा का पड़ोसी है और वहां पे भी देखते हैं। तो जो 2011 में बना था वो कौन सा था? छत्तीसगढ़ में था, उसका नाम है बादल खोल तमोर पिंगला, बादल खोल तमोर पिंगला elephant रिजर्व, ये बना था 2011 में। इसका मतलब ये था 28वां elephant reserve, twenty eighth elephant reserve of India, Chhattisgarh का बादल खोल तमोर पिंगला। और ये बादल खोल वाइल्ड लाइफ सेंचुरी काफी फेमस है, इसको फिर elephant रिजर्व बना दिया, ठीक है। झारखंड में एक ही elephant रिजर्व है और वो है सिंहभूम, सिंहभूम elephant रिजर्व झारखंड में है। और उड़ीसा में देखते हैं कौन कौन से हैं, तो उड़ीसा में है संबलपुर, महानदी, मयूरभंज और मयूर झरना। मैं रिपीट करता हूं, Sambalpur elephant reserve, Mahanadi elephant reserve, Mayurbhanj elephant reserve और मयूर झरना elephant रिजर्व। तमिलनाडु और कर्नाटक, जो तमिलनाडु केरल कर्नाटक वाला जो एरिया है, साउथ की बात करते हैं, बिल्कुल साउथ में आ जाते हैं, तो ये केरल है और ये तमिलनाडु है, ये वेस्टर्न घाट्स हैं, ये ईस्टर्न घाट्स हैं। तो यहाँ पे जो अनाईमुड़ी है, आपको याद होगा अनाईमुड़ी शोला, याद है अनाईमुड़ी शोला नेशनल पार्क? तो अनाईमुड़ी एक elephant रिजर्व भी है, अनाईमुड़ी elephant रिजर्व। और अन्नामलाई, अन्नामलाई भी आपको याद है कि तमिलनाडु में एक अन्नामलाई, मुदुमलाई, दो टाइगर रिजर्व मैंने बताए थे, तो ये अन्नामलाई वाला जो है ये भी एक elephant रिजर्व भी है, याद रखिए, अन्नामलाई तमिलनाडु में और अनाईमुड़ी केरल में। कोयम्बटूर, अगेन कोयम्बटूर तमिलनाडु में है, तो कोयम्बटूर elephant रिजर्व भी जो है तमिलनाडु में है। और नीलांबर, नीलांबर elephant रिजर्व केरल में है, नीलांबर elephant रिजर्व केरल में है। पेरियार elephant रिजर्व फिर केरल में है। और श्री विलुपुत्तूर, श्री विलुपुत्तूर जो है, श्री विलुपुत्तूर एक बहुत इंपॉर्टेंट जगह है, इसकी एक चीज है जिसे ज्योग्राफिकल इंडिकेशन टैग भी मिला था अभी अभी, श्री विलुपुत्तूर जो तमिलनाडु में है, तो ये भी एक elephant रिजर्व है, श्री विलुपुत्तूर elephant रिजर्व। और श्री विलुपुत्तूर की वो चीज जिसको जीआई टैग मिला था वो क्या था? श्री विलुपुत्तूर में मिठाई होती है जिसे पलकोव कहा जाता है, तो आप कनेक्ट भी कर सकते हैं। अरुणाचल असम में और देखते हैं, तो अरुणाचल प्रदेश में एक और है जिसको बोलते हैं दक्षिण Arunachal elephant reserve, south Arunachal elephant reserve. और असम में है देहांग पटकई, देहांग पटकई elephant रिजर्व।
नागालैंड में सिंह फन जो तीसवा elephant रिजर्व है, सिंह फन लेटेस्ट एकदम, वो नागालैंड में है। इंटांकी Elephant रिजर्व, इंटांकी एक नेशनल पार्क भी है, नागालैंड में है, इंटांकी भी नागालैंड में है। फिर काजीरंगा कार्बी आंगलोंग, ये काजीरंगा नाम से पता चल रहा है, असम में है। उसके बाद धनसिरी लुंगडिंग, ये भी असम में है। तो असम में कितने सारे Elephant रिजर्व हैं आप देख ही रहे हैं। कुछ मैंने आपको सबसे शुरू में बता दिए थे और कुछ अभी बता रहा हूँ। धनसिरी लुंगडिंग, काजीरंगा कार्बी आंगलोंग। अब आ जाते हैं फिर से हम उसी इलाके में, पश्चिम घाट और पूर्वी घाट। तो यहाँ पे देखते हैं कर्नाटक, कर्नाटक में डांडेली, डांडेली आ गया, 2015 में बना था, भारत का उनतीसवां elephant reserve, Dandeli elephant reserve. Mysuru, Mysuru Karnataka में बहुत बड़ा है मैसूरू Elephant रिजर्व, सबसे बड़ा Elephant रिजर्व भारत में मैसूरू ही है, Mysuru elephant reserve. Wayanad, Wayanad elephant reserve Kerala में है। फिर रायला, रायला ये क्या है, कौन सा स्टेट है ये? ये है आंध्रा। तो आंध्र प्रदेश में Rayala elephant reserve. Nilgiri, Nilgiri elephant reserve जो है नीलगिरी जिला है, नीलगिरी जिले का नाम भी है, पहाड़ियों का नाम भी है। नीलगिरी को हम पश्चिम घाट और पूर्वी घाट के बीच में एक मिलन होता है, वो उनको भी नीलगिरी ब्लू माउंटेन, तो नीलगिरी Elephant रिजर्व। गारो, गारो से समझ जाइए कि मेघालय की बात हो रही है, गारो, खासी, जयंतिया, तो गारो हिल्स Elephant रिजर्व ये कहाँ है? ये है मेघालय में, गारो हिल्स Elephant रिजर्व। उसके बाद उत्तर प्रदेश में Elephant रिजर्व है जिसका नाम ही है उत्तर प्रदेश Elephant रिजर्व, ठीक है, उत्तर प्रदेश Elephant रिजर्व, इसका नाम ही यही है। और ऊपर आ जाते हैं उत्तरा, ये उत्तराखंड है, तो उत्तराखंड में Shivalik elephant reserve, Shivalik elephant reserve. ये हमारे सारे Elephant रिजर्व थे पूरे तीस के तीस, और यहाँ पे अब भारत के मैप में दिखाए हुए हैं जिससे क्विक रिवीजन आप कर सकें। राज्यों के नाम भी यहाँ पे लिख दिए गए हैं, हिंदी English दोनों में आप अच्छे से रिवाइज कर सकते हैं। शिवालिक वाला जो है उत्तराखंड में है, बादल खोल तमोर पिंगला जो अट्ठाईसवां Elephant रिजर्व था 2011 में छत्तीसगढ़ में बना था। फिर सिंहभूम झारखंड, कामेंग अरुणाचल, सोनितपुर असम, मयूर झरना मयूरभंज उड़ीसा, महानदी संबलपुर उड़ीसा, और कोयम्बटूर नीलांबर केरला, तो कोयम्बटूर तमिलनाडु। यहाँ पे पार्ट टू मैप का तीन मैप में है टोटल, तीस Elephant रिजर्व, दस दस दस। तो असम में फिर से चिरांग रिपू, दिहांग पटकई, फिर साउथ अरुणाचल, मेघालय में गारो हिल्स, बंगाल में पूर्वी द्वार, अन्नामलई तमिलनाडु और अनाईमुड़ी केरला। और जो बचे दस यानी कि इंटांकी नागालैंड, सिंगफन, सिंगफन जो है नागालैंड, धनसिरी लुंगडिंग असम, काजीरंगा कार्बी आंगलोंग असम, रायला आंध्र प्रदेश, नीलगिरी तमिलनाडु, श्रीविल्लिपुत्तूर तमिलनाडु, पेरियार केरला, वायनाड केरला, मैसूरू डांडेली कर्नाटका।
और ये प्रपोज्ड हैं। अब ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये चार अगर बन गए तो संख्या चौंतीस होगी, लेकिन अभी ये चार नहीं बने तो भारत में तीस ही हैं। अब ये चार कौन कौन से हैं जो आने वाले समय में बन सकते हैं? सबसे पहले है खासी हिल्स। मेघालय में जो गारो हिल वाला तो बन गया था, लेकिन खासी हिल वाला नहीं बना। तो खासी हिल elephant रिजर्व मेघालय में केंद्र सरकार ने तो परमिशन दे दी, लेकिन मेघालय की सरकार ने नोटिफाई नहीं किया है, तो अब खासी हिल वाला नहीं है। फिर ओडिशा में, और ओडिशा में मैं आपको बता दूं, सरकार कभी हाँ कहती है कभी ना कहती है। अब ओडिशा में ये दो बनने हैं, एक तो साउथ ओडिशा elephant रिजर्व और एक बैतमी elephant रिजर्व। और साउथ ओडिशा elephant रिजर्व और बैतमी elephant रिजर्व दोनों ही अभी नहीं बने हैं। इनफैक्ट 2015 में ओडिशा की सरकार ने मना कर दिया था, हम इन्हें नहीं बनाएंगे। अब आगे क्या होगा देखना होगा, ठीक है। और लमरू, लमरू केंद्र सरकार ने कह दिया है, लेकिन अभी छत्तीसगढ़ की सरकार ने ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी नहीं किया है। पिछले साल छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री जो हैं 2019 में भूपेश बघेल, उन्होंने अनाउंस किया था स्वतंत्रता दिवस की परेड में छत्तीसगढ़ के अंदर 15 अगस्त को कि हम इसको बना देंगे। अनाउंसमेंट हुई थी, नोटिफिकेशन नहीं आया है। मैं फिर से रिपीट करता हूं, कोरबा, वैसे कोरबा जिले में होगा, ये भी याद रख सकते हैं आप, छत्तीसगढ़ के कोरबा में बनेगा लमरू elephant रिजर्व। सो जो भी अपडेट होंगी हम करते चलेंगे। यही जो चीज़ मैंने बताई है, यही चार मैप जिनमें आ, ये कलर में है, अब यहाँ पे तीन मैप में तीस elephant रिजर्व है भारत के, और ये चार प्रपोज्ड हैं, खासी हिल, बैतामी, साउथ उड़ीसा और लमरू। और ये सब टेबल में भी दिया है जो मैंने पढ़ाया है सारा का सारा स्टेट वाइज, जिससे आप क्विक रिवीजन कर सकें, ये आ, इसमें भी टेबल में भी आपको दिया गया है। तो ये ऑफिशियल डेटा है सरकार का। तो अब हम वीडियो को ख़त्म करते हैं। ये था भारत के elephant रिजर्व। आई होप आपने काफ़ी नई चीज़ें सीखी होंगी। जो आपके एग्जाम ओरिएंटेड वीडियो होते हैं, ये एग्जाम का जो स्कोप है उसके दायरे से मैं बाहर नहीं जाता, वरना तो हाथियों पे भी एक पूरी किताब लिखी जा सकती है। भारत के हाथी छोड़िए, एक elephant रिजर्व पे एक पूरी किताब लिखी जा सकती है। इतना कुछ बताने को होता है, लेकिन जो हमारा दायरा होता है, समय सीमा और आपका मैक्सिमम बेनिफिट होना चाहिए एक वीडियो देखकर, इस चीज़ को दिमाग में रख के static gk के वीडियो तैयार किए जाते हैं। तो हम अपने अगले वीडियो में मिलेंगे। वैसे जो वाइल्ड लाइफ है उससे रिलेटेड हमने प्रोटेक्टेड एरिया से रिलेटेड लगभग खत्म कर दिया है, दो टॉपिक बचे हैं, वाइल्ड लाइफ सेंचुरी और बर्ड सेंचुरी, यानी पक्षी विहार और वन्य अभ्यारण्य। आने वाले वीडियोस में हम उनको भी जरूर कवर करेंगे। तो मिलते हैं फिर आ, बाकी वीडियोस में।